Hello dear students, welcome welcome to all of you. आप सभी का स्वागत है। मैं navneetgautam, maths quantitative aptitude educator Unacademy plus आपका मैथ्स navneetgautammaths पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक बेहतरीन सेशन। आज की जो क्लास रहने वाली है स्टूडेंट्स, वो रहने वाली है SSC CHSL 2022 के जो क्वेश्चंस पेपर हुए हैं उनका प्रीवियस हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर क्वेश्चंस प्रीवियस पेपर करने वाले हैं। ठीक है, बहुत ही बेहतरीन स्मार्ट अप्रोच के साथ और जल्दी से जल्दी अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ क्वेश्चंस को करेंगे। आज जो हमने करने वाले हैं सर्वप्रथम वो स्टूडेंट्स करने वाले हैं आपका एसएससी नाइन नौ तीन दो हज़ार तेईस यानी 9 मार्च 2023 Shift फर्स्ट में जो पेपर आया था उसका क्या करेंगे हम सॉल्यूशन करेंगे इस वीडियो में। तो आशा करता हूं आप बहुत ध्यान से इस वीडियो को अच्छे से देखेंगे और अपनी तैयारी को क्या करेंगे, बूस्ट करेंगे। ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट आपको बेहतरीन मैं कॉन्सेप्ट देने वाला हूं जहां से आप अपने एग्जाम को एक बहुत अच्छे लेवल पर अटेम्प्ट कर पाएंगे। देखो एक चीज और मैं आपको बता दूं कि आप क्या है, download Success Gyan Classes app. अगर आप Success Gyan Classes app download करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारा आपको स्टडी मटेरियल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट क्या है मिल जाएगा। जैसे कि लाइव वीडियोज रही आपकी, पीडीएफ रहा, कंटेंट रहा, जो क्या है वो चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। ठीक है, तो टोटली सेशन बेहतरीन रहेगा। अगर आप अनअकैडमी पर भी क्लास लेते हैं तो अनअकैडमी पर आपको सर्च करना है मेरा प्रोफाइल नवनीत कुमार के नाम से, और आपको वहां से मेरी क्लासेस अनअकैडमी पर भी आपको लाइव मिलेंगी। सुबह 10 बजे क्लासेस चलती है अनअकैडमी में और शाम को 9 बजे भी। अगर आप वहां पर प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो एन के क्यू ए कोड लगाएंगे और जो भी डिस्काउंट चल रहा होगा मिनिमम 10% का तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। ओके स्टूडेंट, तो चलिए जल्दी से जल्दी टाइम को वेस्ट ना करते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखो ये है आपका Success Gyan Classes ऐप है, तो इसको आप जल्दी से जल्दी क्या कर लेंगे, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। ये प्ले स्टोर में मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ और लाइव बैचेज बहुत नामात्र शुल्क में क्या है आपको कोर्सेस अवेलेबल करा दिए जाएंगे। चलिए तो फिर ये आपका इसका पूरा स्ट्रक्चर है। अनअकैडमी पर आप कोड करेंगे, यूज करेंगे, लगाएंगे तो आपको मिल जाएगा, आपको सब्सक्रिप्शन मिलेगा। कितने का स्टूडेंट्स, आपको 20%, 25% तक का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, 25% आपको क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप कोड लगाते हैं। ठीक है, ओके, चलो चलिए तो टोटली सेशन जो रहेगा एसएससी बेस रहेगा। मैंने आज जैसे आपको बताया सीजीएल सीएचएसएल क्लासेज हमारी चलती हैं। तो आज हम जो प्रीवियस करने वाले हैं कौन सा करने वाले हैं, 9 मार्च 2023 सीजीएल 2023 वाला पेपर। ओके स्टूडेंट्स, तो वीडियो को लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब कर लें चैनल को। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आपके सेशन को।
देखो आपके सामने पहला क्वेश्चन एक डिस्प्ले पर लगा हुआ है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन आपका एसएससी सीजीएल प्री 2022 9/3/2023 Shift फर्स्ट में पूछा है। क्वेश्चन में दिया हुआ है वार्षिक रूप से संयोजित 10% वार्षिक दर पर टू वर्षों के लिए चौदह हजार रुपए पर चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, ये आपसे पूछ लिया गया है। इस क्वेश्चन को करने में बहुत ही आसानी से, बहुत प्यार से आप बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। देखो दस परसेंट टू वर्ष का है, सक्सेसिव कितना हो गया, दो, दो वर्ष का सक्सेसिव टेन परसेंट से कितना ट्वेंटी वन हो गया, और ट्वेंटी परसेंट आप चौदह हजार का अगर स्टूडेंट ट्वेंटी परसेंट निकालते हैं तो डायरेक्ट आपका आंसर कितना निकल के आ जाएगा, उनतीस सौ चालीस। कितना आ जाएगा, उनतीस सौ चालीस आपका आंसर निकल के आ जाएगा। चलिए आ जाइए, प्यार से समझिए। देखो कितना है अमाउंट, फोर्टीन थाउजेंड, जिसका हमें क्या करना है, टेन परसेंट सक्सेसिव होता है दो वर्ष का कितना, इक्कीस, इक्कीस परसेंट, इक्कीस परसेंट हटाएंगे हंड्रेड, ठीक है। अब ये दो जीरो से आपका ये जीरो क्लिक कर दीजिए, काट दीजिए, अब इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ से दो जीरो कट हो गए आपके एक सौ चालीस पचास, चौदह का गुणा कर दीजिए, चौदह एक चौदह, एक कैरी, और चौदह दूनी अट्ठाईस और एक उनतीस, उनतीस और एक जीरो रिमेनिंग था, तो आपका उनतीस सौ चालीस स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, बहुत प्यार से आपका आंसर हो जाएगा। चलिए तो क्लास को थोड़ा फास्ट करेंगे। अब पहला क्वेश्चन आपके सामने हो चुका है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं, बनाइए। दूसरा क्वेश्चन ये है, देखो देखिए, यदि कॉट वाई बराबर बारह बट्टे पांच है तो कॉस स्क्वायर वाई का मान क्या होगा, ठीक है, क्या होगा। मैं क्या है आपको सॉल्यूशन दे रहा हूं बहुत जल्दी जल्दी, अगर आप इसका रिवीजन करते हैं तो आपके लिए ये क्या है, तैयारी को बहुत बूस्ट करेगा। आइए, यदि कॉट वाई बराबर बारह बट्टे पांच है तो कॉस स्क्वायर वाई का मान क्या होगा। ध्यान से देखिए, इसने बोल दिया है कॉट वाई, आपका राइट एंगल ट्रायंगल बनता है स्टूडेंट्स, क्या बन जाता है, राइट एंगल ट्रायंगल, जिसमें क्या पूछ लिया है, टेन का उल्टा कॉट है, टेन का उल्टा टेन का क्या मान क्या होता है स्टूडेंट्स, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, ये कॉट है, तो क्या हो जाएगा, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, ये बारह हो जाएगा, ये पांच हो जाएगा, तो ये हाइपोटेनियस क्या हो जाएगा आपका, पांच बारह तेरह की ट्रिपल एट बन रही है, तो ये क्या बन गया स्टूडेंट, तेरह आपका हाइपोटेनियस। आपसे पूछ लिया है students cos square, cos square y क्या है, कॉस स्क्वायर वाई पूछ लिया है, तो बस बता दीजिए, कुछ भी आसान नहीं है। कॉस स्क्वायर बराबर क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो क्या स्क्वायर लगा हुआ है यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा बारह बट्टे तेरह, और इसका कर दीजिए स्टूडेंट्स स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा एक सौ चवालीस upon one six nine. Okay, all clear, किसी को कोई डाउट नहीं होगा। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखिए, देखो ये है आपका एक सिंप्लीफिकेशन से क्वेश्चन, forty four into twelve minus कोष्टक आपका twenty five plus thirty plus ten का मान क्या होगा। बेसिक सा आसान सा क्वेश्चन है, आ जाइए ध्यान से समझिए।
देखो यहाँ करूंगा मैं थर्टी का थर्टीन का मल्टीप्लाई टेन में एक सौ तीस हो जाएगा, वन हंड्रेड थर्टी, एक सौ तीस और प्लस पच्चीस करूंगा तो कितना यहाँ से आपको कितना मिला है स्टूडेंट्स, एक सौ पचपन। और ये है आपका कितना, बारह चौक अड़तालीस, चार, बारह चौक अड़तालीस और चार बावन, ठीक है। और उसके बाद आपको माइनस कर देना है एक सौ पचपन, एक सौ पचपन आप माइनस करेंगे तो रिमेनिंग कितना आ जाएगा, आठ में से पाँच गया आपका तीन बचा, बारह हो गया, एक कैरी लिया, बारह में से पाँच गए तो आपका सेवन, और उसके बाद यहाँ रह गया चार में से एक गया तो स्टूडेंट्स आपका बचा तीन। तो तीन सौ पिचहत्तर स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। क्लियर है, ऑल क्लियर? चलो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। चलो अगला क्वेश्चन बनाइए। देखिए यह है आपका एक त्रिभुज की प्रत्येक भुजा की लंबाई तेरह इंच, पंद्रह इंच और चौदह इंच है, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। बेहतरीन क्वेश्चन है, आसानी से हम इसको क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। ओके, देखो क्या दिया हुआ है, एक त्रिभुज की प्रत्येक भुजा। अब देखो अलग अलग भुजाएं दी हुई हैं इस क्वेश्चन में, तो क्या होगा, ये हमारा विषमबाहु त्रिभुज बन गया, ठीक है। तो कर लेते हैं आपको इसमें देखो ये है आपका ट्रायंगल और इसकी भुजा विषमबाहु दे रखी है ए बी तरीके से। ट्रायंगल आप मान लो ए बी कैपिटल ए, ये उस तरीके से, ठीक है। ध्यान से देखिए फिर देखो अगर विषमबाहु बन रहा है तो यहाँ पर हीरोज का फॉर्मूला लगता है। कौन सा लगता है स्टूडेंट्स? हीरोज का फॉर्मूला लगता है। तो चलिए लगा देते हैं। देखो एरिया पूछा है उसने, ठीक है। क्या होता है आपका, root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, ये आपको करना है। अब आप कहोगे सर एस क्या है? एस क्या है स्टूडेंट्स? यहाँ पर सेमी पेरीमीटर है। एस जो है वो होता है सेमी पेरीमीटर, आपका अर्ध परिमाप। जो एस है वो होता है आपका अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप। तो अर्ध परिमाप क्या होता है students? A plus B plus C upon two, यही तो होता है। तो बस कर दीजिए, A plus B plus C कितना है, ए पंद्रह चौदह और ये तेरह। अब देखो इसको ऐड करना है, पंद्रह तीन पैंतालीस हो गया, इसमें कितना कम है एक, इसमें दो कम है, तो तीन कम कर दीजिए, कितना हो जाएगा आपका बयालीस। बयालीस बट्टे दो कितना, बयालीस, बयालीस बट्टे दो करेंगे स्टूडेंट तो क्या आ जाएगा, इक्कीस आ गया आपका अर्ध परिमाप। अब बस इसमें लगा दीजिए, आपका आंसर यहाँ से स्टूडेंट्स बन जाएगा। देखो ध्यान से, तो फिर देखो इक्कीस आ गया मेरा एस की वैल्यू, तो मैं लिखूंगा इक्कीस।
ये रूट में है मेरा इक्कीस इंटू एस माइनस ए करेंगे, ए का वैल्यू कितना है तेरह, तेरह में से इक्कीस में से तेरह माइनस करेंगे सात और एक आठ बचा, इंटू उसके बाद एस माइनस we करेंगे तो पंद्रह माइनस करेंगे तो कितना है वह सिक्स, और उसके बाद आपका चौदह को माइनस करेंगे तो सिक्स वो और एक सेवन, ठीक है, ये हुआ सेवन। इसको मैं कर देखो ब्रेक कर ले रहा हूँ स्टूडेंट्स, इक्कीस आठ छः और सात को मैं क्या कर रहा हूँ ब्रेक कर लेता हूँ। तो इसको ब्रेक करिए आप सेवन में और थ्री में, और सिक्स को ब्रेक कर लीजिए टू में और थ्री में। ओके, तो आगे बढ़िए, देखो जल्दी से जल्दी, यहाँ से मैंने इसको ब्रेक किया तो मेरे पास निकल के क्या आया, ये आया आपका seven into three into eight into two into three और इंटू सेवन। अब बाहर क्या आ जाएगा, यहाँ से आपका जो जो वैल्यू बाहर आ रही है उसे बाहर निकाल, सबको निकाल दो बाहर। देखो सेवन दो है, सेवन बाहर आ गया, इंटू थ्री है, थ्री वापिस बाहर आ जाएगा, आठ दूनी सोलह, सोलह को क्या कर सकते हैं हम चार बाहर ले सकते हैं, तो बस सात या इक्कीस चौक चौरासी का आंसर होगा। बताओ किसी को कोई डाउट है? ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर होगा, बिल्कुल करेक्ट। क्लियर है सभी को? चलिए तो फिर अगला क्वेश्चन बनाते हैं। ये लीजिए, इधर हट जाता हूं, एक बार आप इसको नोट डाउन कर लीजिए जल्दी से। ओके चलिए तो स्टूडेंट्स, ठीक है, अगला क्वेश्चन बनाइए आप सब। ये क्वेश्चन आपके सामने है, दिया है यदि P का 20% Q के 40% में जोड़ा जाए तो परिणाम Q का 80% आता है। PQ का प्रतिशत है, यानी PQ का कितना प्रतिशत है, ये आपसे यहाँ स्टूडेंट्स पूछा गया है। चलिए आ जाइए ध्यान से सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को भी। क्या है, P का 20% का 20% प्लस Q का 40% इक्वल है Q के 80%। यही है, बस ये सिंप्लीफाई करना है। देखो मैं इसको माइनस कर दे रहा हूँ, इधर चला जाएगा तो ये हो जाएगा P का 20% इक्वल, यहाँ माइनस हो गया तो Q का 40% बचा, Q का 40। अब देखो परसेंटेज से तो परसेंटेज कट ही जाएगा आपका स्टूडेंट्स, यहाँ से परसेंट से परसेंट कट गया और 20 एक 20, 20 दूनी 40। यहाँ से मेरे पास पी क्यू की वैल्यू आ गई, P upon Q। P का वैल्यू कितना आ गया दो, और Q का वैल्यू कितना आ जाएगा स्टूडेंट्स वन। ठीक है, बस तो आप जो पूछ रहा है वो बता दीजिए। पी क्यू का, Q एक है तो कितना परसेंट है, एक का परसेंट के लिए हंड्रेड करेंगे आप, क्या निकल के आ जाएगा टू हंड्रेड परसेंट आपका स्टूडेंट क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा करेक्ट। चलिए तो फिर ओके, अगला क्वेश्चन बनाइए।
देखिए इस क्वेश्चन को बनाइए, बहुत ही बेहतरीन ये सेशन आपका है। क्या है, बहुत ही बेहतरीन सेशन ये आपका चल रहा है। लेटेस्ट आपको जैसा मैंने बताया SSC CGL CHSL Pre 2022 का नौ तीन नौ मार्च 2023 से फर्स्ट में जो पेपर कराया गया है उसका ये सॉल्यूशन है। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें और क्या है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ओके, और अनअकैडमी पर अगर आपको क्लासेस देखनी है तो आप मेरा नाम सर्च करेंगे ऊपर उसमें लर्नर ऐप एजुकेटर में कि नवनीत कुमार, तो वहां से आपको मेरी प्रोफाइल आ जाएगी, वहां से भी आप क्लासेस एक्सेस कर सकते हैं। देखो, किसी वृत्त के केंद्र पर एक जीवा एक्स वाई द्वारा अंतरिम कोण 180 डिग्री है। यदि जीवा की लंबाई 36 सेंटीमीटर है तो इस वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी, ये आपसे पूछ लिया गया है। क्या दिया है, किसी वृत्त के केंद्र पर। आ जाइए तो ध्यान से देखिए, बनाते हैं इस क्वेश्चन को। देखो ये आपका सर्कल है। अब देखो इसने बोला है क्लियरली यहां पर किसी वृत्त के केंद्र पर जीवा एक्स वाई द्वारा, जीवा एक्स वाई द्वारा, देखो एक चीज क्लियर है, उसने केंद्र पर बोला, तो केंद्र पर जो कोण बनता है स्टूडेंट्स, केंद्र पर कोण जो बनता है आपका, केंद्र पर जो कोण बनता है वो बनता है 180 डिग्री का, और परिधि पर जो बनता है, अगर क्वेश्चन में पूछ लिया आ जाएगा परिधि, तो वो बनता है आपका 90। क्लियर है। अब जब केंद्र पर 180 बन रहा है, आपको जब पता चल गया कि केंद्र पर बन रहा है 180 का, तो ये तो व्यास हो गया ना, क्लियर है, ये तो क्या हो गया आपका व्यास हो गया। और जब व्यास हो गया तो सीधा सीधा है कि जो जीवा है आपकी, जो जीवा है, जीवा बराबर व्यास हो जाएगा। क्लियर है, जीवा बराबर व्यास हो जाएगा। तो जीवा कितनी दे रखी है, जो एक्स वाई है उसकी जो लंबाई जो दे रखी है वो कितनी है, 36 है। तो रेडियस कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, रेडियस इसका हाफ हो जाएगा 18, और यही आपसे पूछा था। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। तो क्लियर है सभी को। चलिए तो फिर अगला क्वेश्चन बनाइए सभी स्टूडेंट, ठीक है, इसको दीजिए जवाब, क्या होगा आपका राइट आंसर। दिया है यदि पी क्यू बराबर R S, P upon Q बराबर R upon S equal T upon U equal बराबर टू बाई फाइव है, तो P plus four P plus three R plus seven T ratio four Q plus three S plus seven U का मान क्या होगा, ये आपसे स्टूडेंट्स यहाँ पर पूछा गया है। बेसिक सा क्वेश्चन है, आसानी से आप इसको बहुत जल्दी कर सकते हैं। देखो दिया हुआ है आपको।
क्या है, P upon Q equal R upon S equal T upon U equal two by five. इसका मतलब ये है कि जो P के, P का मान भी टू ही है, Q का मान भी फाइव है, उसी प्रकार R का मान भी टू है, T का मान भी टू है, टू है, S का मान फाइव है, C का मतलब ये सभी का इक्वल है। तो आपसे ये पूछ लिया गया है उसने फोर पी और ये रेशियो में पूछ लिया गया, तो बस कर दीजिए, इसमें क्या दिक्कत आ रही है। देखो ध्यान से, ये है आपका four P plus three R plus seven T upon, देखो आंसर कुछ नहीं है, वही आएगा आपका आंसर, तो रेशियो अपॉन में ले रहा हूँ उसको, four Q plus three S plus seven U, ये आपसे पूछ लिया। देखो इसका मान हमेशा आपका क्या आएगा, ये आपको क्लियरली विजुअल है कि इसका मान जो होगा आपका वो कितना आ जाएगा। देखो ये तो फोर से फोर तो कट जाएगा, थ्री से थ्री कट जाएगा आपका, सेवन से सेवन कट जाएगा। आप रखोगे two by three, two two, इसका मान रखोगे टू, इसका टू टू टू, और इसका फाइव फाइव रखोगे, टू टू करोगे तो सिक्स अपॉन कितना आ जाएगा पंद्रह, उसे काटेंगे तो आपका रेशियो जो निकल के आएगा वो टू बाई फाइव ही निकल के आएगा। यही आपका आंसर है, कुछ भी नहीं था। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके चलिए तो फिर अगला बनाइए। देखो दिया है यदि a plus B plus C बराबर जीरो है तो a का क्यू प्लस बी का क्यू प्लस सी का Q minus three A B C का मान क्या होगा, कुछ भी नहीं है, जीरो आएगा आंसर। जब जीरो ये बन रहा है और इसमें रखेंगे वैल्यू जीरो तो जीरो हो जाएगा, क्या दिक्कत है। जब आपको दिख रहा है a plus B plus C बराबर जीरो है तो क्या दिया है, a का क्यू प्लस का क्यू प्लस वन मिनट, एक मिनट, थोड़ा सा ये लेक्चर थोड़ा स्टूडेंट टेक्निकल को बुला, अभी ठीक है, हो गया ना। देखो आ जाओ सी, अब हमारा बात आती है सी, सी का क्यू का Q minus three A B ये पूछा है। जब आप जीरो रख देंगे सभी मान को तो ये तो जीरो ही बन जाएगा, करेक्ट है। चलो तो फिर अगला क्वेश्चन बनाइए सभी, ठीक है।
ये है अंकित मूल्य, अंकित मूल्य का टू बाई फाइव भाग विक्रय मूल्य के पांच बट्टे भाग के बराबर है, तो छूट प्रतिशत क्या होगा, ये आपसे पूछ लिया गया है स्टूडेंट। ठीक है, आओ ध्यान से देखिए। तो फिर एमआरपी का टू बाई फाइव, एमआरपी का टू बाई फाइव इक्वल है आपका एसपी, एसपी के फाइव बाई एट के, एसपी के फाइव बाई एट के बराबर है, तो छूट प्रतिशत क्या होगा, ये आपसे पूछा है। देखो कुछ भी नहीं है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसमें क्या ही था, यहाँ से आप करेंगे क्रॉस, देखो ये होगा आठ सोलह, आर पी कितना हो जाएगा सोलह इक्वल पचम पच्चीस एस पी। तो यहाँ से मेरे पास एमआरपी और एसपी का रेशियो आ जाएगा, एमआरपी और एसपी कितना हो जाएगा एमआरपी का यहाँ से 25 हो जाएगा और एसपी 16। कितने का डिस्काउंट हो रहा है स्टूडेंट्स, यहाँ से चार और नौ, नौ का हो रहा है, कितने का, नौ का, नौ का डिस्काउंट हो रहा है स्टूडेंट्स 25 पर। परसेंट के लिए हम क्या कर देते हैं, 100 से मल्टीप्लाई, पच्चीस चौक सौ, तो नौ चौक छत्तीस आपका आंसर होगा, छत्तीस परसेंट। क्लियर है, ऑल क्लियर। छत्तीस परसेंट आपका क्या हो जाएगा आंसर आपका हो जाएगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएंगे, क्या बनाएंगे, अगला क्वेश्चन बनाइए। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन बनाइए। देखो दो वृत्तों की त्रिज्याएं 12 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर हैं, उनके केंद्रों के बीच की दूरी 25 सेंटीमीटर है, तो सीधी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की लंबाई क्या होगी। क्या पूछ लिया है उसने, direct common tangent. Direct common tangent आपसे यहाँ पर स्टूडेंट्स पूछ लिया गया है, बस ये बताना है। डायरेक्ट कोई डायग्राम बनाने की इसमें कुछ भी जरूरत नहीं है। क्या पूछ लिया, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, ये आपसे फॉर्मूला होता है आपका सीधा, क्या होता है, D square minus R one R two का फुल स्क्वायर, बस इतना करना है। ठीक है, देखो तो यहाँ कर दीजिए आप, डी कितना है डिस्टेंस 25, 25 का स्क्वायर कर दीजिए, ये आपका रूट में है, पूरा रूट में ही ले लीजिए, होगा वैल्यू रख दीजिए पच्चीस का स्क्वायर माइनस आर वन और are to कितना हो जाएगा, डिफरेंस सेवन हो जाएगा, तो सेवन का स्क्वायर। देखो डायरेक्ट आंसर देवे को तो इसको सात चौबीस पच्चीस का ये ट्रिपल एट बन रहा है, तो चौबीस तो हो गया इसका आंसर। क्या होगा, डायरेक्ट आंसर हो गया आपका चौबीस। बाकी मैं सॉल्व कर दे रहा हूं आपके लिए कैसे करना है आपको। देखो यहाँ आप देखो क्या कर सकते हो, ये बन रहा है आपका A square minus B square, यानी ए प्लस बी एक बार जोड़ देंगे एक बार घटा देंगे। ओके, तो कर दीजिए पच्चीस और पाँच सात कितना हो गया बत्तीस, बत्तीस, और ये कितना हो जाएगा इंटू, यहाँ से एक बार माइनस कर दीजिए आप तो अठारह। तब जब आप मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ से तो कितना बनेगा स्टूडेंट्स, पाँच सौ छिहत्तर, और पाँच सौ छिहत्तर को बाहर लेंगे आप तो चौबीस हो। क्लियर है सभी को? All visual. Option number B आपको क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये कलर विजुअल है, ये बताइए विजुअल है कलर क्लियर तरीके से? चलो ठीक है, अगला क्वेश्चन बनाओ। इसका दीजिए, एक कार एक समान चाल से 60 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि कार की चाल में 8 किलोमीटर प्रति घंटा की वृद्धि कर दी जाए तो यही दूरी तय करने में से दो घंटे कम लगते हैं। कार की वास्तविक चाल क्या है, ये आपसे यहाँ पर स्टूडेंट्स पूछा गया है। देखो इस प्रकार के अगर कहीं भी आपको ये क्वेश्चंस मिलता है तो मैं तो ये कहूंगा आपसे कि ऐसे क्वेश्चंस को आप ऑप्शन से बनाइए। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको क्लासेस देता हूँ। पढ़ाना एक अलग चीज है, सिलेक्शन दिलाना एक अलग है, क्योंकि आप सिलेक्शन लेने के लिए यहाँ पढ़ाई कर रहे हो तो जल्दी से जल्दी आपको क्या है क्वेश्चंस को स्टूडेंट्स सॉल्व करना है कम से कम समय में। अब देखो वन आवर का प्री में एग्जाम टाइम मिलता है आपको, अगर आपको टू आवर मिल जाए उसी में तो सभी ऑफिसर बन जाएंगे, बन जाएंगे नहीं बन जाएंगे? तो समय का बहुत वैल्यू है। आइए देखो, ये कह रहा है कि साठ किलोमीटर की डिस्टेंस है उसकी, कितनी है साठ किलोमीटर, और वो कहता है यदि कार की चाल में आठ किलोमीटर की वृद्धि कर दी जाए तो टू घंटे का डिफरेंस आ जाता है, वो क्या है इससे कम समय में पहुंच जाती है लगते हैं। देखो मैं ऑप्शन उठा रहा हूं स्टूडेंट्स, कितना है मेरा डिस्टेंस साठ किलोमीटर, साठ किलोमीटर है और मैं ऑप्शन ए उठा रहा हूं और ए से बारह किलोमीटर से दे रहा हूं भाग डिस्टेंस में आपका स्पीड से, तो समय आ जाएगा मेरा कितना, बारह पंजे साठ, वो बारह पंजे साठ, तो फाइव आवर का मेरा पास डिस्टेंस समय लग रहा पहले। वो बोल रहा है फिर इससे कि इसको इंक्रीज कर दिया आठ किलोमीटर पर आवर, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर हो जाएगी इस वाली से ए में। तो साठ को मैं ट्वेंटी से विभाजित करूंगा तो कितना बना आपका, थ्री आवर का समय लग रहा है। अब देखो उसने बोल दिया कि दो घंटे का इनका डिफरेंस रहता है, अगर वो अपनी सामान्य चाल से चलता है तो उसे जो सामान्य चाल से चलता है तो दो घंटे नॉर्मल समय पर जो भी है उसका पहुंचता है, लेकिन स्पीड को वो बढ़ा दे आठ किलोमीटर पर घंटा के हिसाब से वृद्धि कर दे तो दो घंटे पहले कम लगते हैं, तो ये डिफरेंस हो गया बस। तो मेरा ऑप्शन के अकॉर्डिंग कितना डिफरेंस निकल के आया है, टू, टू का आ रहा है, और यही मेरा क्या है सेटिस्फाई हो रहा है, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है, बाकी आप चेक कर सकते हैं, यही हमारा क्या होगा स्टूडेंट्स राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन बढ़िए, बनाओ अगला। यदि sec theta plus tan theta बराबर फाइव है तो sec theta minus tan theta का मान क्या होगा? आसानी से बना सकते हो, बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है। चलो देखो समझो, sec theta plus tan theta बराबर फाइव है। आपको पता है स्टूडेंट्स कि आपकी एक आइडेंटिटी होती है Sec square theta minus tan square theta बराबर क्या होता है, वन होता है, बराबर क्या होता है, वन होता है। तो बस अब देखो मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ ये कौन सा फॉर्मेट बन रहा है, A square minus B square. तो मैं इसमें एक बार ए प्लस बी एक बार ए माइनस बी लगा दे रहा हूँ, ठीक है। देखो ये हो जाएगा sec theta plus tan theta, sec theta plus tan theta, और एक बार हो जाएगा आपका sec theta minus tan theta. Equal में आपका वन चल रहा है, क्या चल रहा है, वन। अब देखो ध्यान से, मैं क्या कर रहा हूं, इस प्लस वाली वैल्यू को इधर ला रहा हूं नीचे, इसमें वन के अपॉन में। अगर वन के अपॉन में ला रहा हूं और sec theta plus tan theta की वैल्यू मुझे कितनी दी हुई है स्टूडेंट्स, फाइव दी हुई है। कितना दिया हुआ है, फाइव दिया हुआ है, तो बस उसी वैल्यू को रख देना है आपको। बस क्या हो जाएगा, sec theta minus tan theta बराबर क्या हो जाएगा, sec theta plus tan theta की वैल्यू फाइव है तो वन अपॉन फाइव। और यही आपसे क्या है स्टूडेंट्स पूछा था, बताओ क्लियर सभी को, यही आपसे पूछ लिया गया था कि sec theta minus tan theta की वैल्यू क्या होगी, तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है सभी को? चलो क्लियर है सभी को, एक बार देख सकते हैं अगर हाइड हो रहा हो, ठीक है। चलिए तो ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंप्लीफिकेशन का एक क्वेश्चन है, इसको बनाएंगे इसे ध्यान से देखो। दिया हुआ है ये आपका एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है फाइव अपॉन टू, तो हमें ये पूरा सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, इसमें तो कोई ट्रिक और वो तो होता नहीं है। तो आ जाइए ध्यान से देखिए, ये है आपका फाइव अपॉन टू। सबसे पहले फाइव अपॉन टू भागित है तो इसको रिवर्स कर दूंगा मैं इन टू में, कितना आ जाएगा आपका फाइव अपॉन टू पर in one upon five minus one upon five और इंटू है आपका भाग है तो इसको इंटू में चेंज कर रहा हूँ तो कितना हो जाएगा थ्री अपॉन फाइव, फाइव नहीं रिवर्स होगा, जाएगा आपका फाइव अपॉन थ्री और इंटू फाइव अपॉन ऊपर का तो ये हो गया स्टूडेंट। अब आ जाइए वाली वैल्यू, तो ये है टू बाई फाइव, कितना है टू बाई फाइव भागित है, मल्टीप्लाई कीजिए फाइव बाई वन हो जाएगा इंटू माइनस है, क्या है आपका माइनस है one upon two five by two फाइव बाई टू टू आ जाएगा, भाग है तो आपका चार बट्टे पच्चीस हो जाएगा ये, और आपका इसके बाद प्लस है one upon two into five by two हो जाएगा उल्टा, और इंटू वन अपॉन फाइव। तो बस इसको आप काट पीट कर लीजिए, आपका आंसर निकल के आ जाएगा। बताओ, देखो कुछ भी नहीं है इसमें, जो वैल्यू कट रही है उनको काटने की कोशिश कर दीजिए, काट दीजिए। देखो ये फाइव है इंटू में है, ये फाइव कट जाएगा आपका, ये फाइव है, ये फाइव कट जाएगा आपका, ठीक है। ऊपर तो इतना ही कटेगा, आ जाइए नीचे। देखो ये फाइव से ये फाइव कट गया आपका, देखो ये फोर बन गया इंटू में और ये फोर कट गया पूरा, इस फाइव से इस पच्चीस को पचम पच्चीस कट गया। इधर आ जाइए, इधर क्या कटेगा आपका, फाइव से फाइव कट जाएगा, बस इतना ही कट रहा है तो बस कर दीजिए। ऊपर मेरा क्या बना स्टूडेंट्स, फाइव बाई टू और माइनस फाइव बाई सिक्स, यही बन रहा है। अपॉन में यहाँ से क्या मिल रहा है मुझे, टू बाई वन माइनस आपका, इधर आ जाइए, यहाँ से कुछ नहीं मिला, पूरा कट चुका है, हाँ वन बाई फाइव है आपका, और उधर प्लस में आपका वन अपॉन फोर है, इतना कर दीजिए। यहाँ से एलसीएम ले लीजिए इस वाले नीचे वाले पार्ट का, इसका एलसीएम हो गया ट्वेंटी, तो कितना बनेगा आपका, ट्वेंटी से ट्वेंटी टाइम्स तो बीस दूनी चालीस हो जाएगा, चालीस माइनस पाँच चौक बीस चार आ जाएगा, और प्लस चार पंजे बीस फाइव आ जाएगा। इधर आपका क्या बना, ट्वेल्व एलसीएम है इसका, तो ये कितना बन जाएगा, दो छः बारह, ये हाँ देखो ये फोर था, कितना था, फोर था, यहाँ पर हमें फुल लेना पड़ेगा, फोर हो गया, बारह हो गया एलसीएम। अब देखो चार और छः बारह, चार तीन बारह, कितना हो गया थ्री पाँच पंद्रह माइनस छः दूनी बारह दस। यहाँ से मुझे क्या मिला स्टूडेंट्स, यहाँ से मुझे मिला फाइव अपॉइंट ट्वेल्व, और यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, देखो डायरेक्ट लिख रहा हूँ मैं यहाँ पर क्या है, चलो एक लाइन बढ़ा दे रहा हूँ, ये बन गया आपका इकतालीस, यहाँ से क्या मिला इकतालीस फाइव, ऊपर आगे ले जाएंगे तो फाइव बाई ट्वेल्व और इंटू में ये कितना हो जाएगा इसमें फाइव बाई ट्वेंटी वन, मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये हो जाएगा चार से काटी से काट लीजिए आप, ट्वेंटी है ये वाला ट्वेंटी, ये बनेगा आपका ट्वेंटी। सिंप्लीफिकेशन का है तो थोड़ा सा ये तो टाइम जितना सॉल्व करने हैं उतना तो लेगा ही, ओके। बना आपका ट्वेंटी, देखो चार तीन बारह, चार पंजे बीस, पचम पच्चीस बट्टे और इकतालीस दिया एक सौ तेईस, कितना हो जाएगा इकतालीस तीन एक सौ तेईस आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए फिर अगला क्वेश्चन क्लियर है सभी को, एक बार सभी नोट डाउन कर लेंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन था, आओ अगला बनाइए।
इसको देखिए समझिए, one plus x square minus one one minus x भागित one minus x four x और upon x minus one into x one upon x one minus x x plus one का मान। ये भी सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, आसानी से इसको कर सकते हैं। आ जाइए देखो ध्यान से देखेंगे सभी इसको प्यार से। क्या है, one plus x square, one plus x square upon one minus x, आगे थे मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं सर, तो हो जाएगा x minus one upon one minus x four x one minus x upon one plus, यही दिया हुआ है, ठीक है, यही दिया हुआ है, बस तो कर दीजिए। देखो क्या करना है, देखो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको वन प्लस एक्स फोर को मैं क्या कर रहा हूँ, ब्रेक कर रहा हूँ। देखो one plus x power four तो क्या किसमें ब्रेक, ये किसमें बन जाएगा, वही a square minus b square, a plus b a minus b, वही बन जाएगा। इधर देख लीजिए साइड में थोड़ा सा ये बन गया आपका वन का square minus x power two whole square, यही तो फॉर्मेट बन रहा है स्टूडेंट्स। इसको मैं खोल दे रहा हूँ, देखो वन एक बार हो जाएगा आपका वन प्लस एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा आपका वन माइनस, इस तरीके से हो जाएगा। अब मैं देखो लास्ट वाले इसको भी ब्रेक खोल सकता हूँ, इसको भी मैं क्या लिख सकता हूँ स्टूडेंट्स, इसको भी कर देते हैं। चलो तो फिर ध्यान से, इसको मैंने किया, इसको मैं क्या लिखूंगा, अब इसको लिख दूंगा मैं, यहाँ देख लीजिए वन वन प्लस एक्स और वन माइनस, ठीक है। अब ये वैल्यू है, बस इसके जगह पर मुझे ये वाली वैल्यू आपकी लिखनी है, ये वाला फॉर्मेट बस तो लिख दे रहा हूं मैं, ठीक है। आओ ध्यान, ये हो जाएगी आपकी one plus x square plus x square one plus x और वन माइनस, यही है। अब जो कट रहा है उसे काट दीजिए बहुत जल्दी फटाफट से, ठीक है। आ जाओ, देखो वन प्लस एक्स स्क्वायर से वन प्लस एक्स स्क्वायर ये कट जाएगा आपका, ठीक है। वन माइनस एक्स ये वाला, ये वाला पार्ट कट जाएगा पूरा आपका। यहाँ बचा one plus x one plus x. अब देखो ये है वन माइनस एक्स और वो है एक्स माइनस वन। यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ, माइनस ले ले रहा हूँ स्टूडेंट्स, इसमें से कॉमन, मैं से माइनस कॉमन ले ले रहा हूँ तो प्लस का वन बचेगा और माइनस एक्स, ठीक है। अब ये वाला पार्ट जो है मेरा ये कट जाएगा यहाँ से, इससे तो दूसरे उससे काटते हैं, ये कट जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ से ये कट जाएगा, बचा क्या माइनस एक्स, ऊपर क्या बचा माइनस का एक्स अपॉन ये x plus x one upon one plus x one plus x क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स, ठीक है। ये होगा, यही मेरा आंसर है। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। सभी को क्लियर है, ऑल स्टूडेंट्स को? चलो तो फिर अगला बनाइए।
जल्दी जल्दी को दीजिए, क्या होगा। Thirty two, thirty four, thirty eight, twenty one, thirty six, X का औसत इतना है थर्टी, तो एक्स का मान क्या होगा ये आपको बताना है। बताइए इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। देखो इसको कर देते हैं स्टूडेंट, डेविएशन मेथड्स लगा देते हैं, है ना। डेविएशन thirty two, thirty four, thirty eight, thirty, twenty one, thirty six और एक्स। एवरेज कितना दे रखा है इन सब का, इन सब का एवरेज आपको कितना दे रखा है, एवरेज दे रखा है थर्टी ओवरऑल। तो डेविएशन लगा रहा हूं, कितना प्लस है ये, प्लस टू है, प्लस फोर है, और ये प्लस एट है, और ये माइनस का नाइन है, माइनस है, और ये कितना है प्लस एक्स। देखो यहाँ से ओवरऑल मुझे क्या प्राप्त हुआ, यहाँ से देखो दो प्लस सिक्स और ये फोर्टीन चौदह और छः बीस, बीस में से नौ माइनस करेंगे तो आपका प्लस का आएगा क्या, प्लस का ग्यारह आ रहा है इधर। तो इधर वाला एक्स, ये एक्स बचा है, इसका वैल्यू आएगा माइनस का ग्यारह, और ये अकेला वैल्यू है तो इसमें अकेले का सिंगल का माइनस ही रहेगा। तो थर्टी में से आप माइनस कर दीजिए, थर्टी माइनस अलेवन बराबर उन्नीस आपका आंसर। ठीक है, देखो इसके सारे ही ऑप्शन क्या हैं स्टूडेंट्स, रॉन्ग हैं, सारे ही ऑप्शन रॉन्ग है, आपका राइट आंसर होगा बिल्कुल उन्नीस। ठीक है, क्लियर है, इसमें क्या है आंसर रॉन्ग है। ओके चलो फिर अगला क्वेश्चन। देखो ये है one plus sec square A, one plus cos square A, one plus sine square A, one plus cosec square A का मान क्या होगा। आइए देखिए ध्यान से। देखो ये है आपका one plus sec square A upon one plus cos square A by one plus sine square upon plus, तो सिंप्लीफाई करना है बस, ठीक होते हैं। इसको मैं वन प्लस सेक स्क्वायर को क्या लिख सकता हूँ, वन अपॉन कॉस लिख सकता हूँ, वन अपॉन कॉस स्क्वायर, इसको लिख सकता हूँ मैं one plus one upon cos square A. ठीक है, नीचे आपका क्या चल रहा है students, one plus cos square A. अभी उस पर ध्यान मत दीजिए, थोड़ा इसी कॉस स्क्वायर ए को प्लस वन में करूंगा तो क्या होगा, cos square A plus one होगा, cos square A plus one होगा। तो अब cos square A plus one को मैं लिख सकता हूं one plus cos square A, one plus cos square A. ठीक है, अपॉन में क्या रहेगा फिर, कॉस स्क्वायर ए अपॉन में भी तो रहेगा ये एलसीएम मेथड्स। ठीक है, तो कॉस स्क्वायर आपका आ जाएगा कॉस स्क्वायर ए, और ये आपका one plus cos square A, ये भी है one plus cos square A.
अब देखो इसी प्रकार इसे सॉल्व कर लीजिए सेम। मैं ऊपर वाले को सेम लिख रहा हूँ, one plus sine square A, one plus sine square A upon one plus cosec square A को क्या लिख सकता हूँ मैं, वन प्लस कोसेक को साइन में चेंज कर रहा हूँ, साइन स्क्वायर ए, ठीक है। ये भी क्या बन जाएगा स्टूडेंट्स, देखो नीचे वाला पार्ट बन जाएगा sine square A plus one, तो इसको लिख सकता हूँ मैं one plus sine square A, ठीक है, और अपॉन में क्या आ जाएगा साइन स्क्वायर ए अपॉन में, और ऊपर क्या है आपका one plus sine square A चल ही रहा है। एक काम कर सकते हैं, देखो ध्यान से, मैं क्या कर रहा हूँ, इसको साइन स्क्वायर ए को ऊपर जाके मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो क्या आ जाएगा आपका, देखो ये हो जाएगा आपका, ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको, one plus sine square A और यहाँ पर आ जाएगा आपका sine square A upon one plus sine square A, ठीक है। अब देखो ये तो वैल्यू कट जाएंगी आपकी, देखो one plus sine square A से one plus sine square A cut गया, कॉस स्क्वायर बचा, इधर one plus sine square A से one plus sine square A cut गया, तो क्या बचा, साइन स्क्वायर ए बचा ऊपर, ऊपर क्या बचा one plus sine square A. तो बस ये क्या है, sine square A upon cos square A, क्या होती है वैल्यू, टेन स्क्वायर। ये आपको समझाने की वजह से इतना कुछ किया है, बाकी आंसर बहुत जल्दी आपका आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा स्टूडेंट्स, क्लियर होगा। चलिए एक बार देख लीजिए, जो भी नोट डाउन करना चाहें जल्दी से जल्दी नोट डाउन कर लीजिए। ओके, क्लियर है सभी को? चलो फिर अगला क्वेश्चन करें। टोटली मैं बार बार क्लास रह कह रहा हूँ, कंसेप्ट आपके बेहतरीन होंगे, क्लासेज आपका जो पैटर्न होगा, जो क्वेश्चंस होंगे वो बाबा आदम के जमाने के नहीं होंगे, लेटेस्ट क्वेश्चंस होंगे आपके। क्या होंगे, लेटेस्ट क्वेश्चन। चलिए फिर अगला बनाओ। तीस छात्रों की औसत आयु पंद्रह वर्ष है। यह पाया गया कि औसत आयु की गणना करते हुए समय एक छात्र की आयु नौ वर्ष के बजाय पंद्रह वर्ष ली गई थी। सही औसत आयु क्या होगी, ये आपसे पूछ लिया गया है। तो कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में। तो औसत आयु उनकी कितनी थी, पंद्रह। औसत आयु पंद्रह वर्ष थी। यदि पाया गया कि औसत आयु गणना करते हुए नौ वर्ष के बजाय पंद्रह वर्ष ले ली गई, पंद्रह तो थी, अब इसमें प्लस जो करना है वो वैल्यू हमने कितनी करनी थी, नौ लेनी थी, लेकिन ले कितनी ली, पंद्रह। पंद्रह को माइनस कर दिए, अपॉन कितना था टोटल छात्र, थर्टी छात्र थे। देखो इसको मैं यहाँ से सिंप्लीफाई कर रहा हूँ यहाँ से, तो यहाँ कितना बचा आपका, पंद्रह में से नौ माइनस किया तो माइनस का सिक्स बचा।
माइनस का सिक्स बचा आपका यहाँ से, देखो माइनस का सिक्स अपॉन थर्टी, ये प्लस है। अब देखो ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, ये कोष्टक में ऐसे समझ यहाँ से, तो ये हो जाएगा पंद्रह माइनस, और ये भाग दे दीजिए पॉइंट लगा के जीरो, साठ हो गया, तो पॉइंट जीरो पॉइंट टू हो गया आपका, और इक्वल में चौदह पॉइंट कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा आपका आंसर। क्लियर है सभी को, बताइए ऑल क्लियर? चलिए तो फिर अगला क्वेश्चन बनाइए। एक वृत्त जिसकी त्रिज्या, एक वृत्त जिसकी त्रिज्या सत्रह सेंटीमीटर है, उसमें से एक जीवा की लंबाई तीस सेंटीमीटर है, उस वृत्त की इस जीवा के केंद्र से दूरी क्या होगी? बेसिक सा क्वेश्चन है, आसानी से आप इसको बना सकते हैं। देखो देखो वृत्त है, एक वृत्त जिसकी त्रिज्या सत्रह सेंटीमीटर है, एक जीवा की लंबाई कितनी है, जीवा की लंबाई आपको दे हुई हुई है, मान लीजिए ए बी जीवा, जीवा की लंबाई तीस दे रखी है ओवरऑल, इसकी थर्टी मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, कितना थर्टी। अब ध्यान से समझिए, देखो उसने बोला है कि उस वृत्त की जीवा से केंद्र की दूरी क्या होगी, ये सेंटर केंद्र होगा आपका, ओ मान लेता हूँ, और यहाँ से ये वाली दूरी क्या होगी, और रेडियस कितनी दे रखी है स्टूडेंट्स मुझे, रेडियस दे रखी है सत्रह सेंटीमीटर, कितना सत्रह सेंटीमीटर। अब आपको पता है कि जो जब ये लंब डाला जाता है तो लंब बाइसेक्ट करता है जीवा को दो बराबर भागों में, तो ये अगर तीस थी तो तीस से ये कितनी कितनी हो जाएगी, ये पंद्रह हो जाएगी और ये पंद्रह हो जाएगी। आपको क्लियरली विजुअल है स्टूडेंट्स, आठ पंद्रह सत्रह का क्या बनता है, ट्रिपल एट, आठ पंद्रह सत्रह का ट्रिपल एट बनता है, तो आठ हो जाएगा आपका लंब, ये आठ सेंटीमीटर आपका आंसर होगा। क्लियर है ऑल सभी को? चलो तो फिर अगला बनाइए। बहुत ये है, एक व्यक्ति 25% के लाभ पर गेहूं बेचता है, यदि वह इसका विक्रय मूल्य 40% रुपए से घटा देता है तो उसे 25% की हानि होती है। गेहूं का प्रारंभिक विक्रय क्या है, यानी गेहूं का प्रारंभिक विक्रय मूल्य क्या है। ठीक है, चलिए तो आओ समझिए। एक व्यक्ति 25% के लाभ पर गेहूं बेचता है, 25% की फ्रैक्शन वैल्यू आपको पता होनी चाहिए स्टूडेंट्स क्या होती है, वन बाई फोर। तो फोर से वो सेल कर रहा है, फोर की थी और एक की क्या है लाभ कमा रहा है, तो कितने का हो जाएगा, फाइव का सेल कर रहा है, फाइव का कर रहा है क्या, सेल कर रहा है। ये अब उसका सीपी हो गया और ये एसपी।
ठीक है, अब क्या बोलता है कि इसका विक्रय मूल्य चालीस रुपए घटा देता है तो उसे पच्चीस परसेंट की हानि होती है। गेहूं का प्रारंभिक मूल्य क्या है? पच्चीस परसेंट की हानि। यहां से तो पहले तो प्रॉफिट ले रहे थे, अब लॉस, चार में से एक माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा एसपी। वो कह रहा है कि इसमें जो लॉस हो रहा है उसको, वो कितने का हो रहा है, चालीस का हो रहा है। मेरे रेशियो में कितने का आ रहा है, टू का। टू की वैल्यू कितनी दी है क्वेश्चन में, चालीस, तो वन की वैल्यू स्टूडेंट्स कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी। बस तो आपसे जो पूछा है उसको बता दीजिए। क्या पूछा है उसने, उसने बोला है कि प्रारंभिक विक्रय मूल्य क्या है। प्रारंभिक विक्रय मूल्य क्या था, फाइव था। एक की वैल्यू ट्वेंटी, तो फाइव की वैल्यू कित, कितनी हो जाएगी स्टूडेंट्स, बीस पच्चीस सौ, हंड्रेड आपका क्या हो जाएगा, आंसर होगा। ऑल क्लियर सभी को, हंड्रेड आपका हो जाएगा आंसर। जल्दी से जल्दी फिर अगला बनाइए। टीना अकेले किसी कार्य को बारह दिनों में कर सकती है और मीना अकेले उसी काम को पंद्रह दिनों में कर सकती है। यदि टीना और मीना को अठारह हजार रुपए में इस कार्य को करने के लिए जिम्मेदारी सौंपी जाती है तो मीना को कितनी धनराशि प्राप्त होगी यदि वह दोनों साथ मिलकर काम करें। क्या है, जब आपको पता चल गया कि साथ मिलकर काम कर रहे हैं तो जिनकी जो एफिशिएंसी का रेशियो होगा वही इनके क्या है, पूंजी में बढ़ जाएगा, इनके प्रॉफिट उसमें जो भी काम वो उसको मजदूरी जो मिल रही है। ठीक है, देखो तो फिर कितनी देर में टीना कितने दिनों में कर रही है, टीना ट्वेल्व दिन, और मीना जो है वो कितने डेज में, ट्वेंटी डेज। दोनों का एलसीएम ले लीजिए सिक्सटी, बारह में पंजे साठ और बीस, बीस तीन साठ, ये इनके एफिशिएंसी का रेशियो आ गया। बारह है पंद्रह है, ठीक। तो मीना जो वर्क कर रही है वो स्टूडेंट्स पंद्रह डेज में, नॉट ट्वेंटी डेज, पंद्रह। तो इसकी एफिशिएंसी कितनी बन जाएगी स्टूडेंट्स, पंद्रह चौक साठ बन जाएगी, चार बन जाएगी। तो इनकी एफिशिएंसी टोटल सम कितना आ जाएगा, नाइन। नाइन की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी की मैंने है, अठारह हजार, अठारह हजार है। तो बस दीजिए एक का वैल्यू कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, दो हजार हो जाएगा। और आपसे पूछा क्या है, यदि वो दोनों साथ मिलकर काम करें तो यहाँ से मीना का पूछ लिया, मीना की मजदूरी। अब मीना की एफिशिएंसी कितनी है स्टूडेंट्स, फोर है मीना की, बस फोर इंटू दो हजार कर देंगे आप, तो आंसर आठ हजार आपका आंसर आएगा। किसी को कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, ऑप्शन नंबर आपका आंसर। चलिए तो क्लियर है, फिर अगला बनाइए। तो एक पहिए की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है, दस चक्कर में पहिए कितनी दूरी तय करेगा, ये आपसे पूछा है। अच्छा क्वेश्चन है, ये भी सिंपल है, पर आसानी से आप बना सकते हो। चलिए तो फिर समझिए, आ जाओ। एक पहिए की त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है तो दस चक्कर में पहिए की कितनी दूरी तय करेगा। अब आप मान लो कोई सर्कल है, ऐसे मतलब सर्कल की तरह होता है पहिया। अब पहिया जब चलता है आपका तो मान लो यहाँ से उसकी डायमेंशन जो ये इस तरीके से रोटेशन ही तो होता है, तो ये अपना सर्कल ही अपनी दूरी को तो उस तरह से डिस्टेंस करता है कवर। देखो अब आपको पता है कि ये परिधि बराबर घूमता है, क्या है परिधि, और वृत्त की परिधि क्या होती है student, two pi R, two pi R होती है वृत्त की परिधि।
एक चक्कर लगाने में, एक चक्कर, एक चक्कर अपनी परिधि के बराबर लगाएगा, कितना? परिधि, और वृत्त की परिधि क्या? टू पाई आर, और टू पाई आर को कर दीजिए बस दो बट्टे बाईस बट्टे सात, और रेडियस आप यहाँ पर क्या है दे रखी है त्रिज्या चौदह, तो ये सात दूनी चौदह, दो यहाँ से मिला मुझे एट्टी एट। मुझसे क्या पूछ लिया है कि दस चक्कर पे पूछा है, एक चक्कर का निकाल लिया तो दस चक्कर का आप बता दीजिए, दस चक्कर, दस चक्कर से एक चक्कर का आ गया तो दस चक्कर से आप क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, अट्ठासी इंटू टेन बराबर कितना हो जाएगा स्टूडेंट, आठ सौ अस्सी आंसर होगा। क्लियर है? चलो तो फिर अगला बनाइए। चलो डी आई का क्वेश्चन है, ठीक है। अब कुछ ही क्वेश्चंस रह गए हैं आपके, दो तीन क्वेश्चन, तो ये, ये पेपर आपका पूरा फिनिश हो जाएगा। तो जिस स्पीड से मैं करा रहा हूँ, मैं आपको समझा भी रहा हूँ, तो थोड़ा चीजें स्लो हो जाती हैं। जब आप इस पर प्रैक्टिस करोगे तो बहुत जल्दी से जल्दी कर पाओगे। एक दो क्वेश्चन और रहे हैं, आइए ध्यान से देखिए क्या पूछा है आपने। नीचे दिए गए आलेख में P Q R S T U में लड़कियों की संख्या दर्शाया गया है। इन सभी छह स्कूलों में लड़कियों की संख्या तीन हजार है। किसी विशेष स्कूल में लड़कियों की संख्या, छह स्कूलों में लड़कियों की संख्या प्रतिशत के रूप में दर्शाया गया है। आ जाइए, क्या पूछा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया है, स्कूल पी और आर में लड़कियों की कुल संख्या कितनी है। पी और आर में देखो, पी का रेशियो ये है और आर का ये है, तो टोटल कितना बन गया स्टूडेंट्स, अड़तालीस बन गया। अब कितना है जनसंख्या, तीन हजार, तीन हजार का अड़तालीस परसेंट निकालना है आपको। तीन हजार है टोटल अड़तालीस, तो अड़तालीस क्या है, देखो पचास परसेंट पूरा निकालिए। ये होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की चीजें बहुत सारी। पचास परसेंट निकालिए, कितना हो गया पंद्रह सौ, और माइनस कितना करना है, अड़तालीस था, दो परसेंट माइनस कर दिए, तीन हजार का दो परसेंट कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, साठ बन जाएगा बस, तो इतना कर देंगे, कितना होगा चौदह सौ अस्सी आपका आंसर। चलो चौदह सौ अस्सी नहीं, सॉरी, जब साठ माइनस करेंगे चौदह सौ चालीस। आगे बढ़ेंगे, ये भी डीआई का क्वेश्चन है। निम्नलिखित आयत, आयत चित्र में कक्षा दस के द्वारा प्राप्त अंकों में दर्शाया गया है, कुल कितने प्रतिशत छात्रों ने साठ प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त किए, ये आपसे पूछा है। देखो क्लियरली विजिबल है, ये है स्कोर जो साठ परसेंट से अधिक प्राप्त किए और कम, और ये है स्टूडेंट्स की संख्या आपकी, ठीक है। देखो यहाँ तक साठ परसेंट है, साठ परसेंट से अधिक कितने, पच्चीस तो ये हैं स्टूडेंट्स और नौ स्टूडेंट्स के हैं, पच्चीस और नौ कितने हो जाएंगे, चौंतीस स्टूडेंट है टोटल। लेकिन उसने क्या पूछ लिया आपसे, चौंतीस अगर आपने क्लिक कर दिया तो आपका आंसर हो जाएगा रॉन्ग। क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि चौंतीस आंसर नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि प्रतिशत पूछा है, चौंतीस है, चौंतीस टोटल चौंतीस परसेंट जो छात्र हैं वो साठ परसेंट से अधिक लाते हैं, लेकिन कितने में से प्रतिशत पूछा है तो टोटल बनता है इनका सबका पचास, इन सभी का जो टोटल बनता है इसको वो पचास बन जाता है स्टूडेंट यहाँ से, ठीक है।
संख्या पचास, तो पचास यहाँ से हंड्रेड परसेंट परसेंट निकालेंगे, पचास दूनी अड़सठ परसेंट क्या हो जाएगा आपका आंसर। क्लियर है? ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए। सभी कंपनियों की औसत बचत सभी कंपनियों की औसत व्यय का कितना प्रतिशत है, ये आपसे पूछ लिया गया है। सभी कंपनियों की औसत बचत सभी कंपनियों की औसत व्यय का कितना, देखो औसत व्यय का पहले तो आप क्या कर लीजिए, सेविंग का और इनका टोटल का पूछ लिया तो ऐड कर लेंगे आप। पहले कर ले सेविंग, देखो सेविंग कितनी छः सौ सोलह सौ कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, बाईस सौ, और यहाँ से कर लीजिए बाईस सौ और बारह सौ आपका कितना हो जाएगा आपका चौंतीस सौ, चौंतीस सौ छः सौ चार हज़ार और चार हज़ार और आठ ये अड़तालीस सौ, आपका अड़तालीस सौ क्या हो गया, अड़तालीस सौ बन गया आपका सेविंग। एक्सपेंडिचर कितना है, क्योंकि एक्सपेंडिचर व्यय का प्रतिशत पूछा है तो कर लीजिए, देखो दो सौ, आठ सौ, एक हज़ार, सोलह सौ, चार सौ, दो हज़ार, सॉरी ग्रीन वाला आ गया, दो सौ, चार, आठ सौ, एक हज़ार, सोलह सौ, दो हज़ार और दो हज़ार, चार हज़ार, चार हज़ार हो गया एक्सपेंडिचर का टोटल। परसेंट के लिए क्या कर देंगे सौ, जीरो से दो जीरो काट दिए, एक जीरो से ये चार से काटेंगे तो कितना बारह चौक अड़तालीस, तो एक सौ बीस परसेंट आपका आंसर आ जाएगा। चलो कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन बनाइए। ये तो डीआई तो बेसिक रहता है, जल्दी जल्दी बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन नंबर लास्ट है, इसको समझिए आसानी से, कुछ भी नहीं है इसमें भी, इसमें भी कुछ भी नहीं है। देखो क्या कह रहा है, जे वन सभी पांच महीनों में पी द्वारा बेचे गए कलमों की औसत संख्या का मूल्य, जे टू में सभी पांच महीने में क्यू द्वारा बेचे गए कलमों की कलमों की जो कलम होती है पेन की औसत संख्या का मूल्य क्या होगा, मूल्य J two upon J two का मान आपसे पूछ लिया गया है। मतलब पहले औसत, दोनों का औसत और अपॉन जे टू वो निकालना है। देखो यहाँ से आप इसका ऐड करोगे टोटल का, ये बनेगा दो सौ साठ और ये भी दो सौ साठ ही बनेगा। और एवरेज बोला कितने नंबर है स्टूडेंट्स, फाइव नंबर है। देखो दो सौ साठ अपॉन फाइव एवरेज हो गया, अपॉन में ये बोला अपॉन जे टू है ये, जे वन और जे टू अपॉन आपका कितना हो जाएगा दो सौ साठ अपॉन फाइव। देखो ये कट जाएगा स्टूडेंट्स, क्या है ये तो कट जाएगा, कट जाएगा तो क्या आ जाएगा आपका वन आ जाएगा, वन क्या होगा आंसर होगा। देखो ये 25 के 25 क्वेश्चंस थे जिसका सॉल्यूशन मैंने आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से कराया। इन पे आप जब बार बार प्रैक्टिस करेंगे, डेली आपको ये लेक्चर्स मिलेंगे। जैसे कि आज अभी कौन सा कराया है स्टूडेंट्स, अभी आपको कराया है।
कौन सा? 9 मार्च 2003 वाला, 9 मार्च 2023 वाला ये क्वेश्चन आपको कराया है मैंने पेपर, बहुत ही स्मार्ट और अच्छे तरीके से। और आगे जब क्लास आप रेगुलर रहेंगे और चीजें डेली क्या है, एक एक पेपर आपको डेली बेसिस पे आपको मिलता रहेगा। और देखो मॉक टेस्ट लगाना एक अलग चीज है, मॉक टेस्ट तो स्टूडेंट को लगाना ही लगाना है, जो भी आप जिस भी प्लेटफॉर्म से मॉक टेस्ट लगा रहे हैं उसका लगाइए। लाइव ये है, लाइव के तरीके से प्रीवियस, इसमें क्या होता है कि आपको टीचर्स बेस्ट से बेस्ट सॉल्यूशन देते हैं। क्या देते हैं? बेस्ट से बेस्ट सॉल्यूशन देते हैं। तो इसी के साथ क्लास को सबसे पहले क्या है, लाइक करेंगे सभी, और चैनल को क्या है, यूट्यूब चैनल को क्या है, सभी सब्सक्राइब कर लेंगे। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे बेल आइकन दबा के, जिससे कि आपको लेटेस्ट जो भी वीडियो लेक्चर्स या कोई नोटिफिकेशन आता है वो आपको स्टूडेंट्स मिल पाए। तो आज की क्लास स्टूडेंट्स यहीं तक रखते हैं। सभी क्या करेंगे, अगर अनअकैडमी पर जा रहे हैं तो अनअकैडमी लर्नर ऐप डाउनलोड कीजिए, ठीक है। वहां से अगर डाउनलोड करने के बाद आगे सेक्शन में जाएंगे, यहाँ रजिस्टर्ड कर लेंगे अपना मोबाइल नंबर, नाम डाल के, ठीक है। यहाँ आपका सब्सक्रिप्शन होता है, देखो सब्सक्रिप्शन अगर आपको लेना है पेड सब्सक्रिप्शन, तो आपको पहले देखो कोड आएगा, एक रेफरल कोड का ऑप्शन आएगा नीचे, देखो ये रख रहा है नीचे ऐड ए रेफरल कोड, तो यहाँ पर आपको कोड डालना है एन के क्यू ए, तो यहाँ पर 25% का क्या मिल जाएगा आपको, स्टूडेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। मेरा प्रोफाइल है अनअकैडमी पर आप जाएंगे, सर्च करेंगे नवनीत, वहां से आप सर्च कर लीजिए, तो आप क्या है सारे वीडियो लेक्चर जो फ्री लेक्चर हैं वो फ्री लेक्चर्स आप एक्सेस कर पाएंगे और सब्सक्रिप्शन ले पाएंगे तो प्लस वाला भी कर पाएंगे। ओके स्टूडेंट्स, चलिए तो इसी के साथ क्लास को यहीं पर फिनिश करते हैं। Okay, bye bye.